आर्ट फाउंडेशन शिमला द्वारा शिमला में चित्रकला प्रदर्षनी का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें शेहर के युवा चित्रकार तरुण देशाई की प्रदर्षनी को एतिहासी गेटी थेटर में लगाया जा रहा है, ये प्रदर्षनी पांच दिन तक चलेगी, 20 जुलाई को इस प्रदर्शनी का समापन होगा, इसमें 40 पेंटिंग्स को प्रदर्शनी के लिए रखा गया है। लेंड्सकेप, सीसकेप, नेचर पोट्रेट, डिवाइन पोट्रेट और कल्चर एंड हेरिटेज कैन्वस है। तरुन देसाई ने कहा कि वे शिमला के रहने वाले हैं और अपनी मा से प्रेरित होकर ये पेंटिंग बनाई हैं और इसके लिए ट्रेनिंग उन्होंने कहीं से भ पाए, टाइम ना निकालके, मैं उनको कहूंगा एक बड़ी टाइम निकालो, मैं मुझे भी नहीं पता था कि मैं प्रेंटिंग कर पाऊंगा, क्योंकि ऐसा कभी किया नहीं है। एक बड़ी करना शुरू किया, मजा आने लगा, आज ये दिनने के अपनी एक एक एगजिब पर जा मुर्भ होंगा संदेश, जो पेंटिंग बनाते हैं, बनाते रहें वो कंटिंव करते रहें, अपना जो आर्टिस वता हो वैसे भी उसको और किसी भी काम में मज़ा नहीं आता है। वो सिरफ अपना ध्यान में, अपने कला के अंदर इतना वो डूबा होता है कि इसक अपनी में बताया कि अपनी मदर से इंस्पायर होके पेंटिंग का इनको शॉक हुआ और उसके बाद से लगाता हूँ शॉक बढ़ता गया ये कॉपर्ट सेक्टर में भी रहें लेकिन आप उसको छोड़ के शमला में ही रहते हैं और इतनी खुबसूरत पेंटिंग करते है आप यहाँ पैंटिंग की है और लैंड्सकैप्स है और यहाँ और सेस्केप्स है पिर जो एंटिंग प्रभावरित होगा उसको मज़ा है तो मेरा रिक्वेस्ट सबसे ही है शिम्ला के लोकलों से भी और टोरिस्ट से भी कि जरूर इस पेंटिंग ही है तो जरूर आएं और इनके टेलेंट को देखें और इनके पेंटिंग का मज़ा लें और इनको खरीदें दें बूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला